नमस्कार, मेरे YouTube चैनल पर आप सभी का स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम तुलसीदास जी द्वारा रचित कविता राम-लक्ष्मण-परशुराम संवाद के बहुविकल्पीय प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, राम-लक्ष्मण-परशुराम संवाद कविता किसकी रचना है? विकल्प देखिए, सूरदास, तुलसीदास, नंददास, देव। प्यारे बच्चों, राम-लक्ष्मण-परशुराम संवाद कविता तुलसीदास जी की रचना है। आगे देखिए, राम-लक्ष्मण-परशुराम संवाद कविता किस पुस्तक से ली गई है? विकल्प हैं रामचंद्रिका, रामचरितमानस, रामायण और कवितावली। प्यारे बच्चों, यह कविता रामचरितमानस पुस्तक से ली गई है। अगला प्रश्न है, राम-लक्ष्मण-परशुराम संवाद कविता किस कांड से ली गई है? विकल्प हैं बालकांड, अयोध्या कांड, सुंदरकांड और उत्तरकांड। प्यारे बच्चों, यह कविता बालकांड से ली गई है। अगला प्रश्न है, राम ने किसका धनुष तोड़ा था? विकल्प हैं विष्णु, शिव, ब्रह्मा और दुर्गा। प्यारे बच्चों, राम ने शिव का धनुष तोड़ा था। अगला प्रश्न है, तुलसीदास जी का जन्म किस सन में हुआ था? विकल्प हैं 1531, 1532, 1533 और 1534। प्यारे बच्चों, तुलसीदास जी का जन्म 1532 ईस्वी में हुआ था। अगला प्रश्न है, तुलसीदास जी का देहांत किस सन में हुआ था? विकल्प हैं 1621 में, 1622 में, 1623 में और 1624 में। प्यारे बच्चों, तुलसीदास जी का देहांत 1623 ईस्वी में हुआ था। अगला प्रश्न है, कौन सी रचना तुलसीदास की नहीं है? विकल्प देखिए, कवितावली, विनय पत्रिका, साहित्य लहरी, कृष्ण गीतावली। प्यारे बच्चों, साहित्य लहरी तुलसीदास जी की रचना नहीं है। अगला प्रश्न है, राम-लक्ष्मण-परशुराम संवाद कविता की भाषा क्या है? विकल्प हैं ब्रज, मैथिली, अवधी और राजस्थानी। प्यारे बच्चों, इस कविता की भाषा अवधी है। तुलसीदास जी ने इस कविता को अवधी भाषा में लिखा है। अगला प्रश्न है, राम-लक्ष्मण-परशुराम संवाद कविता के छंद हैं विकल्प देखिए, दोहा चौपाई, सवैया दोहा, कवित चौपाई और सोरठा चौपाई। प्यारे बच्चों, राम-लक्ष्मण-परशुराम संवाद कविता दोहा चौपाई छंद में लिखी गई है। अगला प्रश्न है, राम-लक्ष्मण-परशुराम संवाद कविता में किस रस की व्यंजना है? विकल्प हैं श्रृंगार, वीर, भयानक या वात्सल्य रस। प्यारे बच्चों, यह कविता वीर रस में लिखी गई है, या यूं कहें कि इस कविता की व्यंजना वीर रस में की गई है। अगला प्रश्न है, राम-लक्ष्मण-परशुराम संवाद कविता की शैली क्या है? विकल्प देखिए, भावात्मक, व्यंग्यात्मक, विचारात्मक या उद्बोधनात्मक। प्यारे बच्चों, इस कविता की शैली व्यंग्यात्मक है। अगला प्रश्न है, नाथ शंभुधनु भंज निहारा में नाथ कौन है? विकल्प देखिए, राम, लक्ष्मण, परशुराम या राजा जनक। प्यारे बच्चों, नाथ शब्द यहाँ पर परशुराम जी के लिए प्रयुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है, शिव धनुष तोड़ने वाला परशुराम का किस जैसा शत्रु है? विकल्प हैं रावण, जनक, लक्ष्मण या सहस्त्रबाहु। प्यारे बच्चों, शिव धनुष तोड़ने वाला सहस्त्रबाहु जैसा शत्रु है। अगला प्रश्न देखिए, वह धनु ही तोरी लरिकाई, ऐसा किसने कहा था? विकल्प देखिए, परशुराम ने, राम ने, लक्ष्मण ने या सहस्त्रबाहु ने। प्यारे बच्चों, यह वाक्य लक्ष्मण जी ने कहा था। अगला प्रश्न है, तुलसीदास ने भृगुकुल केतु शब्द किसके लिए प्रयुक्त किया है? विकल्प देखिए, परशुराम जी के लिए, वशिष्ठ के लिए, विश्वामित्र के लिए या लक्ष्मण जी के लिए। प्यारे बच्चों, भृगुकुल केतु परशुराम जी के लिए प्रयुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है, रे नृप बालक काल बस किसे कहा गया है? विकल्प देखिए, राम को, लक्ष्मण को, भरत को या शत्रुघ्न को। प्यारे बच्चों, ऐसा लक्ष्मण को कहा गया है। अगला प्रश्न है, का क्षति लाभ जून धनु तोरे, जून क्या है? विकल्प हैं सुंदर, मजबूत, पुराना या शिव। प्यारे बच्चों, यहाँ पर जून शब्द का अर्थ पुराना है।
अगला प्रश्न है, कुंभड़ बतियां का यहाँ क्या अर्थ है? विकल्प हैं बहुत वीर, बहुत कमजोर, बहुत मजबूत या बहुत मजबूर। प्यारे बच्चों, कुंभड़ बतियां का अर्थ है बहुत कमजोर। अगला प्रश्न है, महिसुर कौन होता है? विकल्प हैं राजा, देवेंद्र, ब्राह्मण या क्षत्रिय। प्यारे बच्चों, महिसुर ब्राह्मण को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, कुलिस सम वचनु कैसे वचन होते हैं? विकल्प हैं मृदु, कठोर, मंद या मंथर। प्यारे बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर है कठोर। अगला प्रश्न है, कौशिक सुनहु मंद येहु बालकु में कौशिक कौन है? विकल्प है वशिष्ठ, विश्वामित्र, परशुराम या जनक। प्यारे बच्चों, कौशिक शब्द यहाँ पर विश्वामित्र जी के लिए प्रयुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है, काल कवलू क्या होता है? विकल्प हैं भोजन, फल, मृत या फूल। प्यारे बच्चों, यहाँ पर इस प्रश्न का उत्तर है मृत। अगला प्रश्न है, तुलसीदास ने गांधी सुनु शब्द किसके लिए प्रयुक्त किया है? विकल्प हैं परशुराम, विश्वामित्र, लक्ष्मण या श्री राम। प्यारे बच्चों, गाधी सुनु शब्द यहाँ पर विश्वामित्र जी के लिए प्रयुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है, विप्र बिचारी बचाऊं नृपद्रोही में कौन सा अलंकार है? विकल्प देखिए, उपमा, रूपक, यमक या अनुप्रास। प्यारे बच्चों, इस पंक्ति में अनुप्रास अलंकार है। अगला प्रश्न देखिए, राम ने लक्ष्मण को कैसे रोका? विकल्प हैं पुकार कर, दूसरा विकल्प है हाथ पकड़कर, तीसरा विकल्प है इशारे से और अंतिम विकल्प है डांट कर। प्यारे बच्चों, राम ने लक्ष्मण को इशारा करके रोका था, तो इस प्रश्न का उत्तर होगा इशारे से। अगला प्रश्न है, राम ने किस जैसे शब्द कहे? जल जैसे, अग्नि जैसे, विष जैसे या मृदा जैसे?
प्यारे बच्चों, राम ने जल के समान शब्द कहे। अगला प्रश्न है, कृसानु किसे कहते हैं? विकल्प हैं मोटे को, पतले को, आग को या पानी को। प्यारे बच्चों, कृसानु आग को कहते हैं। अगला प्रश्न है, युद्ध भूमि में शत्रु को सामने देखकर अपने यश का गान कौन करता है? विकल्प हैं वीर, कायर, आत्मबलिदानी या स्वाभिमानी। प्यारे बच्चों, युद्ध भूमि में शत्रु को सामने देखकर अपने यश का गान कायर करते हैं। अगला प्रश्न है, अरि करनी करी करिय लड़ाई में कौन सा अलंकार है? विकल्प हैं अनुप्रास, रूपक, यमक या श्लेष। प्यारे बच्चों, इस पंक्ति में अनुप्रास अलंकार है। अगला प्रश्न है, कोटि कुलिस सम बचनु तुम्हारा में अल, कौन सा अलंकार है? विकल्प हैं उपमा, रूपक, यमक या उत्प्रेक्षा। प्यारे बच्चों, इस पंक्ति में उपमा अलंकार है। अगला प्रश्न है, परशुराम ने राजाओं से अनेक बार भूमि जीतकर किसको दे दी थी? विकल्प देखिए, स्वयं रखी, दूसरा विकल्प है वापस उन्हें दे दी, तीसरा विकल्प है ब्राह्मणों को दी या अपने गुरु को। प्यारे बच्चों, परशुराम जी ने अनेक बार भूमि को जीतकर ब्राह्मणों को दिया था, अर्थात इस प्रश्न का उत्तर है ब्राह्मणों को। अगला प्रश्न है, परशुराम ने गुरुद्रोही किसे कहा है? विकल्प हैं शिव धनुष तोड़ने वाले को, जनक को, सहस्त्र बाहु को या लक्ष्मण को। प्यारे बच्चों, परशुराम जी ने गुरुद्रोही शिव धनुष तोड़ने वाले को कहा है। अगला प्रश्न है, युद्ध में रिपु के सामने अपने प्रताप का बखान कौन नहीं करता है? विकल्प देखिए, लक्ष्मण, परशुराम, शूरवीर या कायर। प्यारे बच्चों, युद्ध में रिपु के सामने अपने प्रताप का बखान शूरवीर नहीं करता है। अगला प्रश्न है, गर्भन के अर्भक दलन, यहाँ पर अर्भक शब्द का क्या अर्थ है? विकल्प देखिए, गर्दभ, दूसरा विकल्प देखिए, बच्चा। तीसरा विकल्प है गंधक और अंतिम विकल्प है शत्रु। प्यारे बच्चों, अर्भक का अर्थ होता है बच्चा। अगला प्रश्न है, तुलसीदास के अनुसार कुंबड़बतियां किसे देखकर मुरझाती हैं? विकल्प देखिए, सूर्य, अंधकार, तर्जनी या ऊख। प्यारे बच्चों, कुंबड़बतियां तर्जनी देखकर मुरझाती हैं। अगला प्रश्न देखिए, परशुराम ने लक्ष्मण के लिए किन किन शब्दों का प्रयोग किया है? विकल्प देखिए, कुटिल, कालवश, निजकुल घालकु या उपर्युक्त सभी। प्यारे बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर है उपर्युक्त सभी। अगला प्रश्न है, देखी कुठार सरासर बाना, यहाँ कुठार का अर्थ है। विकल्प देखिए, कठोर, कोठार, कमरा या कुल्हाड़ा। प्यारे बच्चों, कुठार का अर्थ होता है कुल्हाड़ा। अगला प्रश्न है, द्विज देवता शब्द में कौन सा भाव व्यक्त हुआ है? पहला विकल्प है क्रोध, दूसरा है शांत, तीसरा है हर्ष और अंतिम है व्यंग्य। प्यारे बच्चों, द्विज देवता शब्द में व्यंग्य का भाव व्यक्त हुआ है। अगला प्रश्न है, राम-लक्ष्मण-परशुराम संवाद कविता में किस गुण की प्रधानता है? विकल्प हैं माधुर्य, ओज, उदारता या कांति। प्यारे बच्चों, राम-लक्ष्मण-परशुराम संवाद कविता में ओज गुण की प्रधानता है। अगला प्रश्न है, परशुराम के सिर पर किसका ऋण था? विकल्प देखिए, माता का, पिता का, भाई का या गुरु का। प्यारे बच्चों, परशुराम के सिर पर गुरु का ऋण था। अगला प्रश्न है, परशुराम क्या रोककर अधिक दुख सह रहे हैं? विकल्प देखिए, क्रोध, खुशी, दुख या सुख। प्यारे बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर है क्रोध। अगला प्रश्न है, परशुराम का स्वभाव कैसा था? विकल्प है, अभिमान से भरा हुआ, अभिमान और क्रोध से भरा हुआ, क्रोध से भरा हुआ या शांत और निर्मल। प्यारे बच्चों, परशुराम का स्वभाव अभिमान और क्रोध से भरा हुआ था। अगला प्रश्न है, लक्ष्मण ने शिव धनुष को क्या कहा था? विकल्प हैं धनु ही, विशाल धनुष, छोटा धनुष या इनमें से कोई नहीं। प्यारे बच्चों, लक्ष्मण ने शिव धनुष को धनु ही कहा था।
अगला प्रश्न देखिए, अपमय खांड न ऊख में में अपमय का क्या अर्थ है? विकल्प देखिए, गन्ना, कुठार, लोहे से बना या खांड से बना। प्यारे बच्चों, अपमय का अर्थ होता है लोहे से बना हुआ। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।